हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर Engineering Mathematics BSc student. अगर आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है तो मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। यहाँ जो आई टेब है यहाँ पे जाके मेरे प्रीवियस Group Theory के वीडियोस आप देख सकते हैं। स्टूडेंट, आज मैं आपके सामने डिस्कस करने वाला हूं Sylow Theorem. स्टूडेंट, Sylow Theorem पे काफी सारे स्टूडेंट्स के कमेंट आ रहे थे कि सर आप इस पे वीडियोस अपलोड करिए क्योंकि इसकी तीन थ्योरम होती है और तीनों पे बेस्ट काफी सारे कंसेप्ट है। अगर आप CSIR NET, GATE या IIT-JAM exam की तैयारी कर रहे हैं तो इन पे बेस्ट काफी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, या फिर अगर आप बीएससी कर रहे हैं, एमएससी कर रहे हैं तो इस थ्योरम का Proof भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो आज मैं ये सब टॉपिक्स आपके सामने डिस्कस करने वाला हूँ। पर सुन, मैं आपको बता दूं कि इससे पहले आपको सेंटर ऑफ ग्रुप के बारे में प्लस नॉर्मलाइजर के बारे में थोड़ा आइडिया होना चाहिए। तो मेरे प्रीवियस वीडियो इन टॉपिक पे भी मैंने कर रखे हैं अपलोड, तो वो आप देख लीजिए और लिंक डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा। अब हम बात करेंगे Sylow First Theorem के लिए, पर इससे पहले आपको कोची थ्योरम का स्टेटमेंट पता होना चाहिए। कोची थ्योरम क्या बोलती है कि let G be the finite group and P is a prime number and if P divides order of G then G has an element of order P। मतलब अगर कोई भी प्राइम नंबर ग्रुप के ऑर्डर को डिवाइड करता है तो उस ग्रुप के पास उस ऑर्डर का एलिमेंट होगा, मतलब उस प्राइम ऑर्डर का एलिमेंट होगा, राइट। ये हमारे पास ये कोची थ्योरम बोलती है। मान लीजिए कि अगर मैं S3 की बात करूं यहाँ पे ना, S3 की बात करूं तो हम जानते हैं कि S3 का जो ऑर्डर होता है वो हमारे पास 6 होता है, राइट। तो अगर इसको हम करें यहाँ पे तो इसका प्राइम नंबर क्या होगा, इसमें टू इंटू थ्री करेंगे तो हम जानते हैं कि 2 इसको डिवाइड करता है। आप देख रहे हो 2 divides order of S3, right. तो इस S3 के पास 2 ऑर्डर का कम से कम एक एलिमेंट तो होगा ही होगा। इसी तरह से अगर बात करें 3, तो 3 भी इस S3 के ऑर्डर को डिवाइड करता है, तो इस S3 के पास कम से कम एक एलिमेंट जो होगा उसका ऑर्डर क्या होगा, 3 होगा। ये हमारे पास कोची थ्योरम बोलती है। सो, इसका यूज जो होता है वो Sylow Theorem में आता है। इसमें Sylow Theorem क्या बोलती है, let G be the group and P be the prime number and P power m divides order of G, but इससे बड़ी वाली पावर जो है मतलब P power m plus one does not divide order of G for m is greater than 0, then G has a subgroup of order P power m। कहने का मतलब यहां पे यह हुआ कि अगर कोई भी प्राइम की पावर ग्रुप के ऑर्डर को डिवाइड करती है पर उससे बड़ी पावर ग्रुप के ऑर्डर को डिवाइड नहीं करती है तो उसके पास इस p power m order का कम से कम एक सब ग्रुप तो होगा ही होगा। फॉर Example मैं वापस S3 पे लेके चलता हूं आपको। इसमें अगर बात करें यहाँ पे तो S3 का जो ऑर्डर होता है वो हमारे पास कितना होता है, 6 होता है। इसको हम लिख सकते हैं 2 इंटू थ्री। आप जानते हैं कि 2 हमारे पास ऑर्डर ऑफ S3 को डिवाइड करता है, पर 2 पावर 2 इसकी एक, एक पावर बढ़ा दे तो वो इस S3 के ऑर्डर को डिवाइड नहीं करता। इसका मतलब ये हुआ कि S3 के पास कम से कम एक 2 ऑर्डर का सब ग्रुप होगा और इसको यहां पे बोलते हैं हम 2 SSG या 2 साइलो सब ग्रुप। इसी तरह से अगर बात करें यहां पे तो 3 ऑर्डर ऑफ S3 को डिवाइड करता है but 3 power 2 does not divide order of S3, तो आप यहां पे ये कह सकते हैं कि इसके पास कम से कम एक ऐसा सब ग्रुप होगा जिसका ऑर्डर क्या होगा, 3 होगा, और उसको बोलते हैं यहाँ पे थ्री एसएसजी। देखो थोड़ा सा डिफरेंस बता देता हूं। कोची थ्योरम ये बोलती है कि अगर प्राइम की पावर ग्रुप के ऑर्डर को डिवाइड करती है तो उसके पास उस प्राइम ऑर्डर का एलिमेंट होता है, वो एलिमेंट की बात करती है, ये सब ग्रुप की बात करता है। So there is a difference between the Sylow and Cauchy theorem. So यहाँ पे एक नोट देखेंगे, this type of sub group is called Sylow P sub group और PSSG and order of PSSG is P power M, है ना। जो भी हमारे पास पीएसएसजी होगा उसका ऑर्डर जो होगा वो क्या होगा, पी पावर एम होगा। इसमें एक Example देता हूं, उससे आपको समझाने की कोशिश करता हूं। एक Example और लिख लेते हैं हम लोग कि मान लीजिए ऑर्डर ऑफ जी हमारे पास दे रखा है 242, इसको हम लिख सकते हैं 11 स्क्वायर इंटू 2। आप देख रहे हो 11 स्क्वायर 242 को डिवाइड कर रहा है, बट 11 क्यूब 242 को डिवाइड नहीं कर रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि यहां पे एक 11 एसएसजी मिलेगा, एसएसजी मिलेगा जिसका ऑर्डर जो होगा वो हमारे पास क्या होगा, 11 स्क्वायर होगा, मतलब 121 का ऑर्डर रहेगा पर रहेगा 11 एसएसजी, राइट। इसी टाइप से अगर बात करें यहाँ पे तो 2 इसको 242 को डिवाइड करता है, but 2 square does not divide 242। इसका मतलब यहां पे होगा एक 2 एसएसजी होगा, इसको नाम देखो, ये नाम है यहाँ पे 2 एसएसजी, इसको नाम है, this is the नाम 2 साइलो सब ग्रुप, राइट। ये 11 साइलो सब ग्रुप इसका नाम है और ये इसका ऑर्डर है। इसी टाइप से 2 एसएसजी सब ग्रुप होगा, मतलब 2 साइलो सब ग्रुप होगा जिसका ऑर्डर यहां पे क्या होगा स्टूडेंट, 2 होगा, राइट। ये ध्यान देने की, जो इसको डिवाइड कर रहा है, जैसे यहां पे 11 स्क्वायर डिवाइड कर रहा था तो उतने ऑर्डर का सब ग्रुप होगा, यहां पे 2 डिवाइड कर रहा है तो 2 ऑर्डर का सब ग्रुप होगा, राइट। तो ये ध्यान देने की, स्टूडेंट्स में बड़ा कंफ्यूज होता है कि सर ठीक है सब ग्रुप तो 2 एसएसजी पर ऑर्डर कितना है ये कैसे पता करेंगे, तो वो पी की मैक्सिमम पावर जो ऑर्डर ऑफ जी को डिवाइड करती है वो पावर उसका ऑर्डर होती है, ठीक है। तो मुझे लगता है आपको समझ में आ गया। सो स्टूडेंट हम इसके Proof की बात करेंगे। Sylow First Theorem का Proof हम कैसे करते हैं, थोड़ा सा लंबा है, समझने की कोशिश करना, पर मैं आपको समझा दूं। सो स्टूडेंट बात करेंगे यहाँ पे Sylow First Theorem का Proof के बारे में और इसको हम यहाँ पे इंडक्शन से प्रूव करेंगे। सबसे पहला केस लिया कि assume it is to be true for the group with order less than order of G, मतलब जो हमारे पास थ्योरम है वो वो सभी ग्रुप के लिए ट्रू है जिसका ऑर्डर इस ऑर्डर ऑफ जी से छोटा है, है ना। मान लीजिए कि हमने एक के प्रॉपर सब ग्रुप लिया जिसका ऑर्डर ऑब्वियसली ग्रुप के ऑर्डर से छोटा होगा, है ना, और उसको प्राइम की पावर क्या कर रही है, डिवाइड कर रही है। तो Sylow Theorem के हिसाब से ये होता है कि अगर प्राइम की पावर ऑर्डर ऑफ के को डिवाइड करती है, के का एक सब ग्रुप ऐसा एग्जिस्ट करेगा जिसका ऑर्डर क्या हो जाए, पी पावर एम हो जाए, राइट। सो देखिए यहाँ पे के जी का सब ग्रुप है और एच के का सब ग्रुप है, तो ऑब्वियसली एच जो होगा वो जी का सब ग्रुप होगा, और अगर एच जी का सब ग्रुप है और हमारे पास यहाँ पे इसका जो ऑर्डर है वो प्राइम पावर एम है, तो हमें यही प्रूव करना था कि प्राइम की power M order of G को डिवाइड करता है तो उसके पास कम से कम एक सब ग्रुप होगा जिसका ऑर्डर प्राइम की पावर एम होगा, और वही हमारे पास एच जो है वो जी का सब ग्रुप है और उसका ऑर्डर हमारे पास प्राइम की पावर एम है। इसका मतलब ये थ्योरम यहाँ पे क्या होती है, फर्स्ट केस में प्रूव होती है, ठीक है ना। अब बात करेंगे सेकंड केस के बारे में कि assume P power M does not divides order of any proper sub group of G. देखो हम यहाँ पे पहले तो हमने बात करी थी कि डिवाइड करेगा प्रॉपर सब ग्रुप को, अब हमने बात करेंगे यहाँ पे सेकंड केस में कि P power m does not divide any proper sub group of G। तो अब इसको कैसे प्रूव करेंगे, तो देखिए, सो, सबसे पहले हम बात करेंगे क्लास इक्वेशन के बारे में। तो order of G is equal to order of Z G plus summation A does not belongs to Z G upon order of G upon order of N A. इसमें हम जानते हैं क्लास इक्वेशन होती है, इसका प्रूफ आप आई पे जाके देख सकते हैं। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ अगर, अगर कोई एक एलिमेंट ले जो कि सेंटर में नहीं जा रहा है तो उसका जो नॉर्मलाइजर होता है वो जी के बराबर नहीं होता। हाँ, अगर कोई एलिमेंट सेंटर में जा रहा है तो उसका नॉर्मलाइजर जी के बराबर होता है, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो एन ए वो जी के बराबर नहीं, इसका मतलब एन ए जी का क्या होगा, प्रॉपर सब ग्रुप होगा। अगर एन ए जी का प्रॉपर सब ग्रुप है तो हम ये अजम्पशन लेके चल रहे थे कि P power m order of G को डिवाइड करता है, पर वो उसके प्रॉपर सब ग्रुप को डिवाइड नहीं करता, मतलब P power m order of N A को डिवाइड नहीं करेगा। अगर P power m order of G को डिवाइड कर रहा है, हम ये जानते हैं, तो हमने क्या करा, इसमें ऑर्डर ऑफ एन ए से इसको ऊपर नीचे डिवाइड कर दिया। अब यहाँ पे पी पावर एम इस पूरे को डिवाइड कर रहा है, पर हम जानते हैं कि ऑर्डर ऑफ एन ए को डिवाइड नहीं कर रहा, इसका मतलब ऑब्वियसली इसको डिवाइड कर रहा है क्योंकि इसके प्रोडक्ट को डिवाइड कर रहा है, तो किसी न किसी एक को तो डिवाइड करना ही चाहिए, राइट। इसका मतलब ये इसको डिवाइड करेगा, और अगर इसको डिवाइड करेगा पी पावर एम, तो इसमें यहाँ पे समझने की जरूरत है कि पी पावर एम इसको डिवाइड करेगा तो पी इसको डिवाइड करेगा, ऑब्वियसली अगर पावर डिवाइड करेगा तो पी भी इसको डिवाइड ही करेगा। अब पी इसको डिवाइड करेगा तो पी इसके समेशन को भी डिवाइड करेगा, राइट। तो इसके समेशन को डिवाइड करेगा। अब हम जानते हैं कि P power m order of G को डिवाइड कर रहा है, इसका मतलब पी ऑर्डर ऑफ जी को डिवाइड करेगा। अगर पी ऑर्डर ऑफ जी को डिवाइड कर रहा है, पी इसको डिवाइड कर रहा है, तो पी इसके डिफरेंस को भी क्या करेगा, डिवाइड करेगा। मतलब ये हुआ कि P divides order of G minus order of summation order of G upon order of N A, और यहां पे आ जाएगा A does not belongs to Z G, मतलब इसको भी यहां पे क्या करेगा, ये डिवाइड करेगा। अब आपको यहां पे वैल्यू निकालने की ऑर्डर ऑफ जी माइनस, अगर इसको मैं माइनस करूं तो इसकी वैल्यू किसके बराबर होगी, सेंटर के बराबर होगी। इसका मतलब ये हुआ कि P divides order of Z G हो जाएगा, राइट। तो हमने यहां पे ये पता लगा लिया कि P यहां पे क्या करेगा, सेंटर को और सेंटर के ऑर्डर को क्या करेगा, डिवाइड करेगा, राइट। अब आगे देखिए, अब यहां ध्यान देने की जरूरत है कि अगर कोई भी prime number order of G को डिवाइड करता है तो हम जानते हैं कोची थ्योरम से कि वहां पे कम से कम एक ऐसा एलिमेंट एग्जिस्ट करेगा जिसका ऑर्डर क्या होगा, प्राइम होगा, राइट। तो यहाँ पे कोची थ्योरम हम लगाएंगे कि इसके अंदर सेंटर में एक ऐसा एलिमेंट एग्जिस्ट करेगा जिसका ऑर्डर हमारे पास क्या हो जाएगा, प्राइम हो जाएगा। और किसी भी एलिमेंट का ऑर्डर प्राइम है तो हम वहां पे एक ऐसा सब ग्रुप ले सकते हैं जो उस एलिमेंट से क्या हो रहा है, जनरेट हो रहा है। तो हमने एक एच सब ग्रुप लिया जो इस एलिमेंट एक्स से जनरेट हो रहा है, तो ऑब्वियसली ये इसका order x, order of x हमारे पास पी है, तो इसकी जो एलिमेंट होंगे वो भी हमारे पास कितने होंगे, प्राइम होंगे। इसका मतलब जो ऑर्डर ऑफ एच होगा वो भी हमारे पास क्या होगा, प्राइम ऑर्डर का होगा, और वो सब ग्रुप होगा किसका, जेड जे का। अब देखिए सुनो, अब हम यहां तक पहुंच गए कि हमने ये पता कर लिया कि जी जो है, ध्यान देना जी और जी का जो ऑब्वियसली सेंटर जो होता है ये जी का क्या होता है, नॉर्मल सब ग्रुप होता है। और हम जानते हैं कि अगर कोई भी ग्रुप है हमारे पास, है ना, जो कि मतलब ये इसका नॉर्मल सब ग्रुप है, तो इसका जो सब ग्रुप होगा, ठीक है, इसका सब ग्रुप मान लीजिए एच है, तो ये भी इसका क्या होगा स्टूडेंट, नॉर्मल सब ग्रुप होगा, राइट।
अब यहाँ पे एच जो है वो जेड जी का क्या होगा, नॉर्मल सब ग्रुप होगा, क्योंकि जो जेड जी है वो अबिलियन ग्रुप होता है और अबिलियन का जो भी सब ग्रुप होता है वो हमारे पास क्या होता है, नॉर्मल सब ग्रुप होता है। अब हमारे पास एक थ्योरम होती है कि अगर जी जेड जी जी का नॉर्मल सब ग्रुप है और एच जेड जी का नॉर्मल सब ग्रुप है, एच होगा वो जी का भी क्या होगा, नॉर्मल सब ग्रुप होगा। तो इसमें यहाँ पे H is normal sub group of G. अगर एच जी का नॉर्मल सब ग्रुप है तो इसमें जी बाय एच यहाँ पे क्या हो जाएगा, डिफाइन हो जाएगा। तो हम यहाँ पे जी बाय एच को हम डिफाइन कर लेंगे, क्योंकि हम जानते हैं कि जो क्वेश्चन ग्रुप होता है उसमें नीचे वाला जो है वो ऊपर वाले का क्या होना चाहिए, नॉर्मल सब ग्रुप होना चाहिए। और हम जानते हैं कि जी बाय एच का जो ऑर्डर होता है वो हमेशा ग्रुप के ऑर्डर से क्या होता है, कम होता है, राइट। अब ध्यान देने की जरूरत है कि P power m order of G को डिवाइड कर रहा है, तो हमने क्या करा, ऑर्डर ऑफ एच को ऊपर नीचे मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया, राइट। अब हम देख रहे हैं यहाँ पे कि पी पावर एम इस पूरे को डिवाइड कर रहा है, पर P power m order of H को डिवाइड नहीं करेगा, क्योंकि हम अजम्पशन लेके चल रहे थे कि प्राइम की पावर उसकी प्रॉपर सब ग्रुप को डिवाइड नहीं करेगी। इसका मतलब प्राइम की पावर एम इसको डिवाइड करेगी order of G upon order of H. तो ये तो मैंने आपको बता ही दिया कि प्राइम की पावर ऑर्डर ऑफ एच को डिवाइड नहीं करती, इसका मतलब प्राइम की पावर इसको डिवाइड करेगी। अब अगर प्राइम की पावर इसको डिवाइड करेगी तो इससे छोटी पावर जितनी भी होगी वो सब इस order of G by H को क्या करेगी, डिवाइड करेगी। अब सुनना मेरी बात, तो हमने फर्स्ट केस में डिस्कस किया था कि अगर प्राइम की power order of G by H को डिवाइड कर रही है तो वहां पे कम से कम एक ऐसा प्रॉपर सब ग्रुप होगा जिसका ऑर्डर जो होगा वो प्राइम की पावर होगा। तो student order of K by H जो होगा वो हम लिख सकते हैं p power m minus one. देखो p power m भी इसको डिवाइड कर रहा है, p power m minus one भी इसको डिवाइड कर रहा है, तो हम इसका order p power m minus one भी ले सकते हैं, right. So order of k by h is equal to p power m minus one. अब इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं, order of k upon order of h is equal to p power m minus one. और ऑर्डर ऑफ जो एच था वो पी था, तो यहाँ पे हम इसकी वैल्यू पी रख देंगे। तो आप देखोगे यहाँ पे student order of k divided by p is equal to यहाँ पे हमारे पास p power m minus one होगा। तो इसमें ऑर्डर ऑफ के जो होगा वो हमारे पास क्या होगा, प्राइम की पावर एम हो जाएगा। और यही हमें प्रूव करना था कि हमारे पास अगर कोई भी ग्रुप है जिसके ऑर्डर को प्राइम की पावर डिवाइड करती है तो उसके पास कम से कम एक प्रॉपर सब ग्रुप ऐसा एग्जिस्ट करेगा जिसका ऑर्डर प्राइम की पावर। अगर हमने इसको यहाँ पे प्रूव कर दिया। हम इस पे एक Example लेते हैं कि अगर हमारे पास कोई ग्रुप है जिसका ऑर्डर हमारे पास दे रखा है वन टू टू फाइव और हम जानते हैं इसकी वैल्यू होती है seven square into five square. आप देख रहे हो इस यहाँ पे seven square one two two five को डिवाइड कर रहा है, पर हम जानते हैं seven cube one two two five को डिवाइड नहीं करता है। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे एक सेवन एस एस जी होगा जिसका ऑर्डर हमारे पास क्या होगा, फोर्टी नाइन होगा, मतलब सेवन स्क्वायर होगा। एंड आप देख रहे हो सुनिए यहाँ पे कि five square one two two five को डिवाइड कर रहा है, बट इसकी एक बड़ी पावर वन टू टू फाइव को डिवाइड नहीं कर रही। इसका मतलब यहाँ पे एक फाइव एस एस जी ऐसा होगा जिसका ऑर्डर क्या होगा, ट्वेंटी फाइव होगा। तो यहाँ पे जो Sylow First Theorem होती है वो यही बोलती है कि अगर प्राइम की पावर किसी भी ग्रुप के ऑर्डर को डिवाइड करती है तो उसके पास कम से कम एक ऐसा सब ग्रुप होगा जिसका ऑर्डर प्राइम की पावर होता है, राइट। और उसको हम पी एस एस जी यहाँ पे बोलते हैं। सो सुन, मुझे लगता है कि जो मैंने आपको पढ़ाया वो आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। और नेक्स्ट मैं लेके आने वाला हूं साइलो सेकंड थ्योरम का प्रूफ और साइलो सेकंड थ्योरम के जो कंसेप्ट पे कुछ आए हुए क्वेश्चंस मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा। ऐसे लास्ट में मेरी वीडियोस देख सकते हैं, ये Group Theory की पूरी प्लेलिस्ट है जहां पर मैंने पूरा कंसेप्ट समझा रखा है। और ये मेरे नया चैनल है जिसमें मैंने अलग अलग कॉम्पिटिशन एग्जाम के बारे में आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दे रखी है। सुनिए मेरा नया चैनल, इसको जाके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। और ये मेरा पुराना चैनल जहां पर आप हायर मैथ्स की वीडियोस देख सकते हैं। थैंक यू सो मच. और कैसा लगा वीडियो प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए, लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।